पासकार दोस्तों आप लोगों का स्वागत है टेक्निकल एक्जाम यूटूब चैनल में तो गगाइज लेक्चरर की पोस्ट आ रही है आपकी लेक्चरर इंजिनिंग फिल्ड में आ रही है डिस्प्लेइन अंडर दावड टेक्निकल एजूकेशन ट्रेनिंग सर्विस केडर ग्रूपी डिपार्टमेंट आफ इस्किल एंड डेवलेमेंट एजूकेशन के फिल्ड में और देख सकते हो यह बेक्चरर दोहजार तेश से लिए कि छबीस पांच दोहजार तेश तक के फिल्ड किया जाएगा और तेरह डिपार्टमेंट में है यानि तेरह इंजिनिंग ब्रांच में है आपके सिविल, अलेक्टिकल, मेकैनिकल, अलेपनॉनिक्शन, कम्मुनिकेशन और भी सारी ब्रांच है तो उसे पे हम डिसकास करेंगे कितनी क्या बेक्चिज है, सेलेक्शन प्रॉसेस क्या है और यह उडिशा डिपार्टमेंट में है, पब्लिक सर्विस कम प्रॉसेस क्या होगा, इन सारी चीजों को वीडियो को वन तक देखें तभी समझ भाएगा, और टेलीग्राम ग्रूप कर लिजिए भाई, टेलीग्राम ग्रूप और टेक्निकल अंडरिस्कोर एक्जाम पर जाके फॉलो कर लिजिए, स्सी जेई, आर आर बी जेई, असोका सीबेच का खासियत यह है कि इंडिया के टॉप एजुकेटर आपको पढ़ाती मिलेंगे, इंडिया के टॉप एजुकेटर जो खुद उस एक्जाम में कौलिफाइड हो, एक बहतरीन तरीके से पढ़ाएंगे आपको चाहे टेकनिकल हो या नॉन टेकनिकल हो, यह च टुको जरा और मैं पैसा कम करा देता हूं, तो मेरा कोड यूज कर लेते हो, डी पी के टू फिप्टी, तो दो सो पचास रुपया आपको और डिसकाउंट मिल जाएगा, तो इंडिया का बेस्ट टीचर आपको पढ़ाएंगे चाहे टेकनिकल पढ़ लो या नॉन टेकनिक कीजिए, बेस्ट से बेस्ट हर सब्जेक्ट हो एक कॉंसेट से लेकर एक हाई कॉंसेट लेकत वल तक पढ़ाय जाएगा, जाएए आपको फटाफट इसको खरीद दिये, क्या देख रहे हो खरीद दिये, तो बैकनिस की बात किया जाए, बैकनिस में देख सकते हो, सिविल है आपको फुटि फाइब एकनसिज एक यह सि में 4 है, सिमें 10, सिमें 9, और यह से प्ल इसविल फुटि लिंगे जिनिंग की बात किया जाए, डोटल लंबञे designated 43 है, बाहरां आपके बाहरे, नौच्च तार इक्स का पंबनीशन है, मेकनिकल इंजिनिंग में आपके 53 विकं आपकी 16, 10, 5, 22, हो ही ऐलक्टॉनिक्स इन कम्प्टीफोर वेकंसीज़ है यह देख सकते हूं, कंप्यूटर साइन्स में 9 वेकंसीज़ है, और उसके बार मैतमेटिक्स में 11 वेकंसी, फिजिक्स में 13, केमिस्टी में 11, उसके बाद बात किया जातों, मोबाल इंजिनिंग में 3 3 chemical engineering 2 metallurgical में 5 mining engineering में 3 geology में total number of vacancy 224 vacancies है तोके तो यह vacancies है candidate सारी चीज़ है दिये रखी है number of vacancy fill on the basic requirement subject change by government तो यह चीज़ है आपकी age limit की बात किया जाए age limit में आप देख सकतो जो आपकी age एज वागस 212 से लेकर second अगस 84 था 38 years ठीक है आपको relaxation भी मिल जाएगा ओके लट सोब candidate should be note that date of birth has been यह सारी चीज़ है अब जो किये आपकी जो qualification होने वाली है lecturer in civil engineering में बात किया जब बैचलर in civil engineering होना ज़रूरी है और if the candidate is a master degree in engineering technology first class तो आपको भी consider किया जाएगा concern discipline तो ठीक है बैचलर डिग्री लेक्चरल इलेक्टिकल में बैचलर डिग्री तो cm सभी में क्या है ना आपको bachelor डिग्री अपने departmental wise होना ज़रूरी है ठीक है तो यह अच्छी बास है experience नहीं माग रखा है इसलिए सभी लोग इस फार्म को फिल कर पाऊगे ठीक है उसके बाद ठीक है में जॉब वेलर्ड में भी टीचिंग और टीचिंग इनी अफ गवर्मेंट इंजिनिंग कॉलेज आप पॉल टेक्निक की स्टेट अफूरीशा ठीक है तो उसके बाद मैथड अफ सेलेक्शन के लिक्वार्मेंच टाप लक्शरर कॉचुन को लेक्शरर इसओट ऌभी कंसीज फिए तो उसके बात बात किया है उसकी बत बात किया जाए जो आपके उखांग की बात क्या जाए जू रिटन ईक्जाम होगा 500 रिटन उक्जाम होने वाला है बाकी 50 सका का रिटे आपको परसनालिटी टेस्ट होगा यानि इंटर्वियू होगा इसकीम आप एक्जाम अन बोर्ड इंस्टीटर से लेवर दा सैट दा एक्जामनेशन क्लोज अपिंडिक्स वन में दिया रहेगा जून आफ एक्जामनेशन जो होगा आपको देख सकते हो कटक में वोनिश्वर में बे कंडिडेट सुट भी एबल तो एबल तो इसपीक इसपीक आपको इसपीक कर लेना होगा इसपीक रीड और राइट उडिया मस्ट है पासे लेंगवेज टेस्टी उडिया एक्वेलेंट तो दमीड इंग्लिश स्कूल इस्टेंडर कंड़क्ट वाइद बोर्ड ऑफ सब्सक्राइबिल्टी है तो निका अप्रूब द गवर्मेंट अपूडी सपूर्ट पासिंग अफूडिया लेंगवेज टेस्ट एमी स्कूल स्टेंडर ठीक है कंडिडेट हूज मोर दन वन अपूज लिविंग दा केस अपूमें कंडिर मैरेड परसन है वह लिविंग से तो यह सारी चीजे दिया गया है कोर्मेंट वेडर यह सारी चीजे टूंप के लिए खास कर इसको प्रिपेशन कीजिये और आपका सेलेक्शन के लिए जो भी है मैं वीडियो में डाल दूँगा उससे तैयारी करो बहतरी इन तरीके से आपको इस एक्जाम को निकाल सकते हो बैचलर एप्लिकेशन रेजक्टर इस सारी चीज़े दी गई है ठीक है गाई तो वीडियो अच्छी लगते हैं अप्लिक टेक्निकल एजुकेशन जो होने वाला है आपका जो इंग्लिस तो आपको पेपर है जनल इंग्लिस जो आपका 35 नंबर 35 आपका ग्रामर यूजेज बकुबलरी एंड कम्परिसेशन पैटीश तो पचास नंबर का इंग्लिस होने वाला है बाकि उसके बाद स्टेंडर कोश बढ़ते जाए अठ उसके बाद आपका पेपर टू सब्जक्ट पेपर टू की बात किया जाए और यह पेपर टू आपके सामने आने वाला है जैसे कि पेपर टू की बात किया जाए पेपर टू में आपके सब्जक्ट वान एंड टू होगा जैसे इसमें पूरा गायब दे यह पूरा मैं बता देता हूं पेपर यह है सिविल इंजिनिंग का मेकैनिकाल अलेक्टिकल सारे ब्रांच का यह पेपर दे रखा है तो फिजिक्स वालों के लिए ओके तो यह पेपर है वाइज पूरा दे रखा है ओके चलो बाकी यार यह पेपर आप देख सकते हो फटा फटा आईए टेलिग्राम ग्रूप में और जॉइन कर लिजे क्योंकि यह पेपर आपको पीडियाप उहीं पे मिलेगा दरवाज कहीं पीडियाप इंपॉर्टन